नमस्ते चात्रों, यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में गुप्त समराजे के महत्वण तथ्यों के बारे में अध्यन करेंगे तो देखेगा इससे पहले वाले वीडियो में हमने गुप्त समराजे के बारे में आपको जानकरी परदान की थी तो आप प्ले लिस्ट में जाके और गुप्त समराजे के बारे में वीडियो देख सकते हैं गुप्त समराजे से पहले के वीडियो भी आप देख सकते हैं आप अपने दोस्तों तक भी वीडियो को सेर करें ताकि उनको भी प्रीक्स से संबंदित महत्वपुन जानकरी फ्राप्थ हो सके तो देखेगा हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आप सभी का बहुत योगदान रहा है तो पढ़ते हम गुप्त समराजे के महत् पढ़ते त स्रीगुप्त था स्वमूतर गुप्त ने सुएम को परियाग प्रशस्ती में श्रीगुप्त का पर पोत्तर कहा है श्रीगुप्त के बाद गठोतकच गुप्त सलसक हुआ इसकी उपादी महराज थी गुप्त काल में कियवर भ्राहमनों को भूमिदान में दी जाती थी गुप्त काली इन समाज में अंतर्राजिये विवाहें परचलित थे गुप्त काल में नृत्यय एम संगीत में निपून तथा काम सास्तर में पारंगत महिलों को गणीका कहते थे ठेक है गुप्त काल में हिंदु धर्म की अत्यदिक उन्नती हुई इस काल में हिंदू धरम की दो परमुक साखाएं पर्शलित थी वैश्नम और सैव गुप्तकाल में त्रीमूर्ती के अंतरगत ब्रह्मा, विश्णू यो महेश की पूजा आरम हुई इसमें ब्रह्मा को सर्जन, विश्णू को पालन तथा महेश को समहार का परतिक माना गया है गुप्तकाल में कापालिक वे कालामुक संपरदाय अस्थीत्व में आचुके थे गुप्तकाल में जैन्दरम को भी विशेश स्थान प्राप्त था जैन्दरम की स्वेतांबर साखा की दो सभाओं का आयोजन हुआ था पहले सभा मथूरा में 313 इस्वी में तथा दूसरी सभा 453 इस्वी में वर लभी में बुलाए गई थी और ये जैन्दरम की जो सभाई इन सब के बारे में पहले अच्छे से पढ़ चुके हैं गुब्तकाल में भारत के पूर्विय देशों को स्वन भूमी कहा जाता था इनके अच्छे व्यापारिक संबन्द थे इन से भारत के अच्छे व्यापारिक संबन्द थे गुप्तकाल में बंगाल गुजरा तथा दक्सिन का कुछ भाग कपड़ा उद्धो के परमुक के अंदर थे गुप्तकाल में पस्ची में बढ़ोंच एम पूरव में तामरलिप्ती परमुक बंदरगा थे गुप्तकाल के जो दो बंदरगाएं बहुत ही इंपोर्टेंट हैं एकजाम की दरश्टी से और एकजाम में पूछे भी जाते कई बार कि भढ़ोंच और तामरलिप्त जो है क्या है या दस्या क्यों सुना जाता है या फिर एक किस काल के बंदरगाएं ऐसी क्यों सुना जाते गुप्तकाल में गोडों का अरब एवं इरान से आयात किया जाता था गुप्तकाल में निर्मित स्रेस्टी सार्थ वाहे कुलिक निगम की 274 मुहरें वैशालीशे प्राप्त हुई है गुप्तकाल में कदूर परपाल आंधर पर्देश के बंदरगाह थे कदूर और परपाल हैं आंधर पर्देश के बंदरगाह थे गुप्तकाल में कावेरी पतनम तोंदर चोल पर्देश के बंदरगाह थे गुप्तकाल में कोकई, सलिलपूर, पांडे परदेश के बंदरगा थे और गुप्तकाल में कोत्रयम, मुजरिस, मालाबार के बंदरगा थे गुप्तकाल में सिंदू, औरहोत, कल्यान, मीपोर, परमुक बंदरगा थे जिनसे व्यापार किया जता था तथा गुप्तकाल में सील बठारी का विदूसी महलाएं थी गुप्तकाल में परसित गद्दे लेखक सूबंधु था जिसने स्वापन वास्वदतागी रचना की थी बठी का वे अत्वा रावनवद के रचेता बठी गुप्तकाल के परसित कवी थे भरतर हरी द्वारा लिखित निती सतक, श्रिंगार सतक, वरागे सतक गुप्तकाल के परसित ग्रंथ है कुंतलेश्वर दोत्यम नामक नाटक कालिदास को गुप्तियुगीन सिद करता है वात्षायन द्वारा लिखित काम सुत्तर गुप्तकाल का काम सास्तर सम्मंदी परशित गरंथ है विभासिक तधा संग भद्र नामक गुप्त यूगीन आचार ये विभासिक संपरदा के साहित्य गरंथ के रचियता थे गुप्तकाल में ग्राम पर्शाशन के सबसे छोटी कई थी ग्राम के मुख्या को ग्रामिक अथ्वा महतर कहा जाता था अब देखिएगा गुप्तकाल के जो महतरबुन सासे ख़ब उनके बारे में हमने संक्सित रोप से यहाँ पर बताया है और विस्त्री तोर से आगया आपको और भी इनके बारे में वीडियो दिखाएंगे तो देखिएगा चंद्र गुप्त पर्थम इसका काल है 319 इस्वी से 324 इस्वी गुप्त बिलेखों से पता चलता है कि चंद्र गुप्त पर्थम ही गुप्त वन्स का पर्थम सासक था जिसके उपादी महराजा धिराज थी चंद्र गुप्त पर्थम गुप्त वन्स के द्वित्य सासक गठोत कच का पुत्र था समुद्र गुप्ट 325 इसवी से 375 इसवी ठीक है चंद्र गुप्ट पर्थम के बाद उसका पुतर समुद्र गुप्ट सासक मना वह लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से उत्पन हुआ था समुद्र गुप्ट पर परकास दानने वाले अत्यंत प्रमानिक स्रोत समगरी प्रियाग परसज़ती के रूप में उपलब्ध है राज सिहांसन पर आसिन होने के बाद समुद्र गुप्ट ने दिगविजे की योजरा मनाई प्रियाग प्रशस्ति के अनुसार इस योजना का धेई धर्णी बंद अर्थात बुहमंडल को बांधना था समुद्र गुप्त गुप्त वन्स का एक महान योद्धा तथा कुसर सेनापती था इसी कारण उसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्र गुप्त का समराजे पूर में ब्रह्म पुत्तर दक्सिर में नरमदा था उत्तर में कस्मीर की तलहटी तक विस्तरी था प्रियाग प्रशस्ति से पता चलता है कि समुद्र गुप्त ने आटविक राज्यों के सासकों को अपना दास बना लिया था ये आठविक राजे उत्तर में गाजीपूर से लेकर जबलपूर तक फैले थे दरबारी कवी हरीशेड ने उसकी सनिक सपलताओं का वीवरण इलाबाद प्रसस्ती में लिखा है अगला सासे का चंद्रगुप द्वित्ये विक्रमादिते 380-412 इस्वी समुद्रगुप के बाद रामगुप नामा के एक दुरबल सासक के स्थीत्वे की जानकरी गुप्तवन सावली में नहीं थे तत्पसाद चंद्रगुप द्वित्ये का नाम है चंद्रगुप द्वित्ये रामगुप का अनुज भ्राता था चंदरगुप द्वित्येगी अपीलेखो होगे मुद्राओं से उसके अनेक नामों होगे विरुदों के विशे में पता चलता है उसे देवस्री, विक्रम, विक्रमादिते, एप्रतीरत, सिहां विक्रम, सिहां चंद्रे, परम भागवत, एजित विक्रम, विक्रमांग, आधी विरूदों से अलंकरिते कहा गया है ठीक है? चंद्रगुप दूइते का समर्जे, पस्चिम में, गुजराच से लेकर पूरं में, बंगाल तक, तता उत्तर में, हिमाले की तलहटी से दक्सिन में नरमदान अधी तक विस्तरी था चंद्रगुप द्वित्य के सासन काल में उसकी पर्थम राजदानी पाठली पुत्तर और द्वित्य राजदानी उज्यनी थी ये दोनों ही नगर गुपत कालिन सिक्सा के पर्शिद के अंदर थे चंद्रगुप द्वित्य का कास सहीतिया और कलाका स्वाणयू कह जाता है चंद्रगुप द्वित्ये के दर्बार में विद्वानों एम कलाकारों को अश्रे प्राप्त था उसके दर्बार में नो रतन थे इनमें कालिदास, धनवंत्री, अक्षपनक, अमर्शीह, शंकु, बेतालभट, घटक करपर, वराह मिहिर और वररूची उलेखनिय थे चंद्रगुप द्वित्ये के सासनकाल में चिन्ने यात्री फायान जो 399 से 412 है इस्वी में भारत यात्रा पर आया तथा उसने भारत पर विर्तान्त लिखा था ठीक है न? तो ये बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक है आप लोगों के लिए अच्छे से वीडियो को कुमार गुप्त पर्थम चंद्रगुप द्वित्ये विक्रमादिते के बाद उसका पुत्र कुमार गुप्त पर्थम गुप्त समराजे का सासक बना कुमार गुप्त की माता का नाम धुर्वय देवी था गुप्त सासकों में सरवादिक अभिले कुमार गुप्त के ही प्र उसने महेंदर कुमार, सिरी महेंदर, सिरी महेंदर सी हैं, महेंदर करम, अजित महेंदर और गुप्त कुल व्योम आधि उपादिया धारन की थी। पर्चलित की थी, कुमार गुप्त पर्थम के सासनकाल में विश्वे विद्यले की स्थापना की गई थी। इसकंद गुप्त ने देवराज, विक्रमादिते, करमादिते, अधि उपादिया धारन की थी। विविन उपादियों के कारण ही, आर ये मंजूसरी मूल कल्प से उसे विविद धक्खे, अर्दात अनेक नामों वाला नरेस कहा गया है। इसकंद गुप्त ने मोरियों द्वारा निर्मी सुदर्सन जहील को जिर्नोधार करवाया था। तो उसने धरम सहिश्णता की निती का पालन किया। इसकंद गुप्त की मर्टू 467 इस्वि में हुई थी। तो देखेगा इस वीडियो में हमने गुप्त सम्राजे से संबन्दी जो भी महतो पुन्तत्य हैं। उनके बारे में जानकरी प्राप्ति की आगे हम इनी साफ्सकों के बारे में आपको विस्त्री तोर से पढ़ाएंगे। तो बने रहें यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज पे।